स्टोरी की शुरुआत में हमें एक ब्रिज का सीन दिखाया जाता है, जहां पर हमारा प्रोटैगनिस्ट अपने फोन के अंदर कई सारे मैसेज देख रहा था, जहां पर लोग उसी के बारे में बात कर रहे थे, क्योंकि कुछ लोग प्रोटैगनिस्ट के क्लिनिक पर जाने के बाद कोविड से सफर कर रहे थे। वो सभी के मैसेज को देखने के बाद पूरी तरह से स्टन हो गया था और वो परेशान होते हुए कहता है, ये वजह नहीं थी कि मैं कोरियन मेडिसिन डॉक्टर बनना चाहता था। मुझे अभी तक मेरे ऊपर यकीन नहीं हो रहा कि मेरे बिजनेस की ओपन करने के तीन साल बाद तक भी मेरे ऊपर इतना ज्यादा कर्ज है। आखिर कोविड वायरस को मेरे क्लिनिक खोलने के तुरंत बाद ही अचानक से ही ब्रेकडाउन क्यों होना था? वो बहुत ज्यादा परेशान था और वो शराब पीते हुए जोर जोर से चिल्लाते हुए कहता है, आखिर लोग मेरे क्लिनिक पर आने के बाद से कोविड से इन्फेक्टेड कैसे हो सकते हैं? तो आखिर फिर लोग इस तरह की कमेंट मेरी क्लिनिक के बारे में कैसे कर सकते हैं कि वो मेरी क्लिनिक पर आने के बाद ही इन्फेक्टेड हुए हैं? ऐसा नहीं है कि मैं इस तरह की कोई भी चीज चाहता हूँ, पर तभी ये सब कहते हुए गलती से उसका पैर फिसल जाता है और वो उसी ब्रिज से नीचे की तरफ आकर पानी के अंदर गिर जाता है। वो अपने मन में कहता है कि क्या हुआ, आखिर से अचानक से आसमान मेरे पैरों के नीचे कैसे आ गया? और तभी वो पानी के अंदर डूब जाता है और वो कहता है कि उसी समय कि मैंने कभी भी ऐसा अपने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि ऐसा कुछ हो जाएगा, क्योंकि मैं एक नॉर्मल कोरियन मेडिकल डॉक्टर हुआ करता था, जो कि एक नोबल के अंदर जाने के बाद एक डिवाइन फिजिशियन बन गया। और उसके पास एक एवोल्यूशन सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है, जहां पर उसे बताया जाता है कि उसका एचपी सिस्टम अब पूरी तरह से एक्टिवेट हो चुका है और वो अपने इंटरनल ऑर्गन्स के ट्रीटमेंट को कर कर उनसे एचपी को गेन कर सकता है और एचपी को इन्वेस्ट करने के बाद वो अलग-अलग तरीके के स्किल्स को अनलॉक कर सकता है और साथ ही क्रिएचर्स को समन भी कर सकता है। अभी उसका एचपी जीरो पॉइंट है। अब हमारे प्रोटैगनिस्ट की आंखें खुलना चालू हो जाती हैं और वो अपने मन में कहता है कि आखिर मैं कहाँ पर हूँ और आखिर ये इंसान कौन है? क्या मुझे किसी प्रोफेशनल ने बचा लिया है? मुझे लगता है कि उस नदी में गिरने के बाद से अब मुझे बचा लिया गया है और ये अच्छा है कि मैं सारी चीजें फिर से शुरू कर सकता हूँ जब तक मेरी मौत नहीं हो जाती। पर ये काफी ज्यादा अच्छा हो सकता था कि इतने ज्यादा कर्ज के बोझ के नीचे दबने के बजाय मुझे मर जाना चाहिए था। पर मैं अब इस चीज का अगली बार काफी ज्यादा ख्याल रखूंगा। और ये कहते ही अचानक से वो उठ जाता है, पर साथ ही वो अपने आसपास की जगह को देखते हुए कहता है कि रुको, ये हॉस्पिटल नहीं है, रुको, आखिर ये क्या है? यहाँ के सभी फर्नीचर्स काफी ज्यादा देखने में वियर्ड से है। ये सब देखने में ऐसा लग रहा है कि जैसे कि मैं मिडिल एज के फिल्मिंग सेट के बीच में आ गया हूँ। सच में यहाँ की सारी चीजें पूरी तरह से एंटिक दिख रही थी। तभी उसके साइड में खड़ा हुआ आदमी अपने आंखों से झरने बहाते हुए कहता है कि अब आप मुझे देख सकते हैं। प्रोटैगनिस्ट उसको देखते हुए कहता है कि आखिर इसको क्या दिक्कत है, आखिर ये मुझे इस तरीके से क्यों घूर रहा है और आखिर ये वियर्ड से फॉरेनर कौन है, आखिर ये रो क्यों रहा है।
इसलिए वो उसे कहता है, हेलो, आखिर तुम कौन हो? ये सुनने के बाद वो आदमी काफी ज्यादा शौक होते हुए कहता है कि मुझसे ये मत कहना कि आप मुझे पहचान नहीं पा रहे, मैं आपका सर्वेंट हूँ जो कि आपको हमेशा सर्व करता रहता है। मेरा नाम गार्डन है और मैं आपका पर्सनल डॉक्टर हूँ। प्रोटैगनिस्ट सोचता है कि रुको, आखिर ये किस तरीके की यहाँ पर बातें कर रहा है, इसलिए वो गार्डन से थोड़ा सा पानी मांगता है और जैसे ही गार्डन उसे कप में पानी देता है तो वो कप देखकर सरप्राइज होते हुए कहता है कि एक मिनट के लिए रुक जाओ, क्या सच में इसके अंदर ये रियल डायमंड्स है? देखने में ऐसा नहीं लगता कि ये नकली है, इनकी खुशबू भी एक चौबीस कैरेट डायमंड की तरह है। और वहीं वो पानी पीते हुए अचानक से अपने आप को आईने के अंदर देख लेता है और जैसे ही वो अपनी Reincarnation वाली बॉडी को देखता है वो सच में काफी ज्यादा सरप्राइज हो गया था। वो पानी को उगल देता है और वो काफी ज्यादा हैरान होते हुए कहता है कि ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, क्या ये मैं हूँ? पर ये चेहरा मेरा नहीं है, ये तो रैकील है और ये तो उस नोवेल के अंदर था जिसको मैं शराब पीने से पहले हर दिन पढ़ा करता था। ऐसा नहीं हो सकता, ये तो नोवेल का एक कैरेक्टर है। रैकील काफी ज्यादा शौक था और वो गार्डन से कहता है, क्या तुम मेरे चेहरे पर एक थप्पड़ मार सकते हो? ये सुनने के बाद गार्डन काफी ज्यादा शौक हो जाता है और उसका चेहरा सच में काफी ज्यादा फनी है। वो हैरान होते हुए कहता है, क्या क्या मैंने आपको कुछ गलत सुन लिया? रैकील कहता है, मुझे लगता है कि मुझे खुद ही ये सब करना होगा। और वो अपना हाथ उठाते हुए अपने चेहरे पे एक जोरदार थप्पड़ दे मारता है। गार्डन उसको रोकने की कोशिश करता है, पर जैसे ही राकिल अपने चेहरे पे एक जोरदार थप्पड़ मारता है, गार्डन पूरे सुन सन्नाट खड़ा हो गया था। तभी राकील को अब ये समझ में आ गया था कि जो वो देख रहा है वो पूरी तरह से सच है, इसलिए वो अपने गाल को पकड़कर बैठ गया था और कहने लगता है कि आओ आओ आओ, मुझे बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है। और गार्डन ये देखकर सुन सन्नाट चुपचाप से वहीं पर खड़ा हुआ कहता है कि अब आप पूरी तरह से ठीक हैं। राकील काफी ज्यादा खुश होते हुए कहता है, यानी ये कोई सपना नहीं है, मैं सच में उस नोबल का क्राउन प्रिंस बन चुका हूँ। और ये सब सोच सोच कर वो सच में काफी ज्यादा खुश हो रहा था, क्योंकि अब वो ये समझ चुका था कि जो उसका कर्ज और उसका जो इंटरेस्ट था अब उसे उसमें से कुछ भी नहीं चुकाना है, और उसका जो क्लिनिक का बिजनेस था जो कि वो फेल हो गया था, अब उसको इस सब की भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। इसलिए वो खुश होते हुए कहता है कि आखिरकार अब मैं अपनी सारी की सारी जिंदगी उस कर्ज के बिना आराम से बिता सकता हूँ, अब मुझे सबकी चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है। ये सोचकर वो काफी ज्यादा खुश हो रहा था, पर तभी अचानक उसकी बॉडी बहुत ज्यादा थकी थकी सी महसूस होने लगती है और वो अचानक से फिर से अपने बिस्तर के ऊपर गिर जाता है। राकेल ये देखकर काफी ज्यादा कंफ्यूज था, तभी गार्डन आकर उसको सहारा देने लगता है। राकेल उससे पूछता है कि आखिर मेरे साथ यहाँ पर क्या हुआ है, आखिर मुझे काफी ज्यादा कमजोरी महसूस क्यों हो रही है। तभी उसे नोबल का याद आता है कि उसकी बॉडी पहले से भी काफी ज्यादा वीकर है, ये बॉडी एक नॉर्मल इंसान की बॉडी से काफी ज्यादा कमजोर है। उसे याद आता है और वो कहता है कि ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि जब नोवेल में स्टोरी की शुरुआत होती है, demon sword emperor Rakel the crown prince एक साइड कैरेक्टर है जो कि इस स्टोरी के अंदर केवल कुछ ही समय के लिए अपीयर हुआ था।
और इसका कैरेक्टर इस तरीके का है कि वो बचपन से ही बेड रेस्ट पर है और जैसे ही उसकी एज 22 होती है, वो मारा जाता है। इसलिए वो अपने सर्वेंट गार्डन से पूछता है कि आखिर मेरी उम्र कितनी है। गार्डन उसे बताता है कि अभी आप 21 साल के हो चुके हैं। ये सुनते ही उसके ऊपर जैसे पहाड़ टूट पड़ा हो, वो काफी ज्यादा शौक और बहुत ज्यादा परेशान हो गया था। वो अपने होठों को कतरते हुए काफी ज्यादा परेशान होते हुए सोचता है कि केवल एक साल, आखिर कहाँ से इस तरीके की चीजें गलत होना चालू हुई है। आखिर मुझे नोबल का एक एक्स्ट्रा ही बनना क्यों जरूरी था। मैंने अभी अभी तो ये सोचना चालू किया था कि मैं अब उस कर्ज के बिना आखिरकार अपनी जिंदगी को अच्छी तरीके से जी सकता हूँ, क्योंकि मैं एक क्राउन प्रिंस हूँ। पर अब मुझे ऐसा लगता है कि मेरे पास जीने के लिए केवल एक साल ही बाकी रह गया है। राकेल को क्राउन प्रिंस की सारी की सारी स्टोरी याद आती है और वो कहता है कि इस दुनिया के सबसे ज्यादा बेस्ट ट्रीटमेंट और सभी मेडिसिन इसको दी गई थी, पर इस सब के बाद भी कोई भी चीज इसके ऊपर काम नहीं आई। इसी वजह से इसे बार-बार काउंटलेस टाइम्स ब्लेसिंग्स का इस्तेमाल भी किया जाता था, पर उसके बाद भी ये स्टोरी की कुछ चैप्टर्स के बाद वहां पर मारा गया था, क्योंकि ये कभी भी अपने इलनेस से ओवरकम नहीं कर पाया था। इसका तो बस अब केवल एक ही मतलब है, मेरे पास एक ही रास्ता है जो कि मैं यहाँ पर कर सकता हूँ। इसलिए वो गार्डन को आवाज देता है और जैसे ही गार्डन वहाँ पर आता है तो राकेल उसे कहता है कि तुम्हें मेरे लिए कई सारी नीडल्स लेकर आनी होगी, उनका साइज जरा सा भी मैटर नहीं करता, जितनी ज्यादा हो सके उतनी ज्यादा सुई है यानी नीडल्स लेकर आ जाओ। और वो अपने मन में कहता है कि मुझे अब इस बॉडी की खुद से ही रक्षा करनी होगी। जिसके बाद महल में सीन आधी रात का होता है। राकेल अपने बिस्तर पर बैठा हुआ लंबी लंबी उबासियां ले रहा था और साथ ही वो अपनी पल्स को चेक करते हुए कहता है कि आखिर इस बॉडी की दिक्कत क्या है। वो पल्सेस को चेक करता है और इसके अंदर कई सारे नाम है और काफी ज्यादा कंफ्यूजिंग नाम है, इसलिए आप इस सबको रोक कर खुद ही पढ़ लीजिएगा। वो कहता है कि यहाँ पर दस स्ट्रेंज पल्सेस है और अगर उनमें से किसी एक के अंदर भी मुझे सिम्टम समझ में आ जाते हैं, इसका मतलब ये अंदर से बहुत बुरी तरीके से इंजर्ड है। सच में इसकी लाइफ काफी ज्यादा टफ है। और थोड़ी देर बाद हफ्ता हुआ गार्डन उसे जितनी भी नीडल्स मिली थी वो सारी की सारी लेकर आ गया था। राकेल ये देखकर खुश होते हुए कहता है कि तुमने सच में काफी ज्यादा अच्छा काम किया है, अब इन्हें यहाँ पर लाकर टेबल पर रख दो। अब राकेल उन सभी नीडल्स को बस एक एक कर कर देख रहा था और वो एक को उठाते हुए कहता है कि बेसिकली ये केवल क्लू है और वो उस नीडल को उठाकर उसे गर्म करना चालू कर देता है। ये देखकर गार्डन उससे पूछता है कि आखिर आपने नीडल्स को बुलवाया है, आखिर आप इनके साथ ये क्या करना चाहते हैं। राकेल उससे कहता है वेल मैं इन सबके साथ अपनी बॉडी को स्लाइडली पोक करने वाला हूँ। ये सुनने के बाद गार्डन काफी ज्यादा शौक हो जाता है और वो आकर राकेल के पैरों में गिरकर उसको पकड़ते हुए रोते हुए कहता है कि प्लीज your highness, आपको अपने आप को इस तरीके से चोट नहीं पहुंचाना चाहिए, प्लीज अपने आप को शांत कर लीजिए, क्योंकि आप ही इंपीरियल थ्रोन की इनहेरिटेंट है। मैं समझता हूँ कि आपने काफी ज्यादा दर्द को सफर किया है, पर फिर भी आपको अपने आप को इस तरीके से चोट नहीं पहुंचानी चाहिए। पर राकेल उसे रोकते हुए कहता है कि तुम्हें मुझे इस तरीके से नहीं रोकना चाहिए, क्योंकि ये वो चीज नहीं है जो कि तुम इसे समझ रहे हो।
और मैं ये सब मेरे खुद के अच्छे भले के लिए ही कर रहा हूँ, इसलिए तुम्हें मेरे ऊपर भरोसा रखने की जरूरत है। और अगर ऐसा करने के बाद भी मुझे कुछ भी नहीं होता तो मैं आगे ऐसा नहीं करूँगा, तो तुम्हें मेरे ऊपर थोड़ा सा यकीन रखना होगा और अब तुम थोड़ी देर के लिए यहाँ से बाहर चले जाओ। गार्डन उसके लिए काफी ज्यादा चिंता करता है, पर फिर उसकी बात को मानते हुए उससे कहता है कि मुझे आपके ऊपर काफी ज्यादा भरोसा है। राकेल शर्ट को उतारते हुए कहता है कि तुम्हें इतना ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इससे तुम्हें जरा सा भी पछतावा नहीं होने वाला। फिर वो अपने ऊपर एक्यूपंक्चर टेक्निक का इस्तेमाल करना चालू कर देता है और वो कहता है कि फर्स्ट नीडल सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट होती है, जो कि ब्रीदिंग ऑर्गन्स के लिए है, इसलिए वो अपने आप को पोक करना चालू कर देता है और कहता है कि मेरे कुछ भी करने से पहले मुझे अच्छी तरीके से प्रॉपरली ब्रीथ करना जरूरी है और ऐसा करने के लिए मुझे टॉल मेरिडियंस के स्टार्टिंग पॉइंट्स को ढूंढना होगा और एक जो कि सबसे ज्यादा लंग से कनेक्टेड होता है, लंग मेरिडियन जो कि मेरे हाथ में है, इसलिए वो एक सुई को लेकर वहां पर धंसा देता है, पर इससे उसे पर इससे उसे काफी दर्द हो रहा था। ये देखकर वो कहता है कि ये सब इसी वजह से हो रहा है क्योंकि शायद ये नीडल काफी ज्यादा बड़ी है, इसी वजह से ये दर्द काफी ज्यादा है। और तभी वो लंग्स के अंदर एक्वायर पॉइंट्स एक्टिवेट हो जाते हैं और धीरे धीरे कर कर upper arm assembly acquire points को स्टार्ट कर देती है। और तभी अचानक ही उसके सामने एक सिस्टम पॉपअप हो जाता है, जो देखकर वो काफी ज्यादा कंफ्यूज था। उसे पता चलता है कि उसकी एक्यूपंक्चर टेक्निक की मदद से उसकी बॉडी के ऊपर ये काफी ज्यादा अच्छा रिस्पॉन्स दिखा रहा है और उसकी मदद से उसके इंटरनल ऑर्गन्स में से जो लंग्स है वो पूरी तरह से रिकवर होना चालू हो चुका है। तभी उस सिस्टम की मदद से उसके लंग्स काफी ज्यादा तेजी से रिकवर होना चालू हो जाते हैं और सिस्टम बताता है कि लंग्स ने फिर से काम करना सही से चालू कर दिया है। अब हमें उसकी लंग्स की आंखें दिखाते हैं और ऐसा लगता है कि वो एक्यूपंक्चर के बाद इतने ज्यादा खुश हैं कि वो बहुत ज्यादा डांस कर रहे हैं और सच में अब ऐसा लगता है कि जैसे वो पूरी तरह से ठीक हो चुके हैं। राकेल के लंग्स उसे थम्स अप देते हैं और लंग्स से उसे हंड्रेड एच पी मिल जाती है। पर सच में राकेल ये सब देखने के बाद काफी ज्यादा कंफ्यूज था। वो उसको हटाने की कोशिश करता है। ये देखकर गार्डन काफी ज्यादा कंफ्यूज होते हुए उससे कहता है कि आखिर आप ये क्या कर रहे हैं। राकेल उस पॉपअप विंडो को हटाने की कोशिश करते हुए उससे कहता है, ऐसा लग रहा है कि जैसे मेरे सिर के ऊपर कोई स्टेटस विंडो पॉपअप हो रही है। पर ये देखकर गारिद को ऐसा लगता है कि जैसे वो पागल होता जा रहा है। इसी वजह से फिर से उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो कहता है कि मेरे क्राउन प्रिंस, मुझे ऐसा लगता है कि जैसे आप सच में पूरी तरह से पागल हो चुके हैं। और वो राकेल के लिए सच में काफी ज्यादा बुरा महसूस कर रहा था। राकेल उसे रोकते हुए कहता है कि मैं पागल नहीं हुआ हूँ, इसलिए इस तरीके से ओवर रिएक्टिंग करना बंद करो। जिसके बाद वो दूसरी नीडल्स के साथ भी फिर से अपने आप को पोक करने लगा था। ये देखकर गार्डन उससे कहता है कि आप अपने और भी नीडल्स के साथ अपने आप को पोक करेंगे। वो कहता है कि ये पूरी तरह से ठीक है। और ऐसा करने के बाद उसके दूसरे ऑर्गन्स भी अब एक्टिवेट होना चालू हो चुके थे और इसी तरीके से वो और भी कई सारी नीडल्स के साथ अपनी बॉडी को पोक करता है। पर इसकी वजह से उसे दर्द हो रहा था और वो कहता है कि ये दर्द मेरी उम्मीद से काफी ज्यादा है। पर उसको इस तरीके से देखकर गार्डन काफी ज्यादा शौक था और वो राकेल के बिस्तर के साइड में बैठकर पागलों की तरह प्रेयर करना चालू करने लगता है। वो उसकी सावधानी की दुआ मांगना चालू कर देता है और उसकी लिस्ट काफी ज्यादा लंबी है। ये देखने के बाद राकेल काफी ज्यादा शौक था और वो ये देखता रहता है कि आखिर ये यहाँ पर क्या कर रहा है। जिसके बाद वो बिल्कुल किसी एनपीसी की तरह मुस्कुराते हुए कहता है तो चलो उसे खत्म करते हैं जिसे हम लोगों ने चालू किया है। और उसके एक्यूपेंचर स्किल्स को काफी अच्छी तरीके से इस्तेमाल करने की वजह से उसके लंग्स उसे मैसेज कर कर बताते हैं कि उन्हें ऐसा लग रहा है कि जैसे कि वो एक मसाजिंग चेयर के ऊपर बैठे हुए हैं। वो सच में काफी ज्यादा रिलैक्स है। पर राकेल ये देखकर गुस्सा करते हुए कहता है कि मसाज चेयर आखिर ये मुझे किसी भी तरीके के एचपी अब आगे क्यों नहीं दे रहे। और फिर वो आखिरकार अपने लास्ट पिन पॉइंट के साथ अपने लंग्स को पूरी तरह सक्सेसफुली एक्वायर कर लेता है, जिसकी वजह से उसकी लंग्स की मेरिडियंस पूरी तरह सक्सेसफुली एक्टिवेट हो जाती हैं। और सिस्टम उसे नोटिफाइड करते हुए बताता है कि उसके लंग्स टैप डांस कर रहे हैं। ये देखकर वो काफी ज्यादा शौक था और उसे आवाज आती है कि जैसे उसके शरीर के अंदर बहुत ज्यादा हलचल हो रही है। उसे आवाज सुनाई देती है कि वन टू चा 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 थ्री फोर चा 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 फाइव सिक्स चा चा चा। और इस सब की वजह से उसका दूसरा इंटरनल ऑर्गन काफी ज्यादा गुस्से के साथ कहता है कि आखिर ये सच में इतना ज्यादा शोर क्यों मचा रहे हैं। सिस्टम बताता है कि ऑर्गन रिस्पॉन्स में बिलो मूवमेंट्स वो भी अब लंग्स के टैप डांस के साथ सिंक्रोनाइज हो चुके हैं। और तभी अचानक ही लंग्स के डांस के बीच में दूसरा ऑर्गन वहां पर डांस करने के लिए आ जाता है और वो कहता है कि आखिर तुम्हें क्या लगता है कि आखिर तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, आखिर तुम मुझे यहाँ पर अकेला छोड़कर इस तरीके से डांस कैसे कर सकते हो। और वो ऑर्गन भी यहाँ पर लंग्स के साथ डांस करना चालू कर देता है। राई का सिस्टम उसे बताता है कि लार्ज इंटेस्टाइन भी पूरी तरह से परफेक्टली सिंक्रोनाइज हो चुकी है, जिसकी वजह से अब उसकी परफॉर्मेंस पहले से काफी ज्यादा इंप्रेसिव हो चुकी है। और इसीलिए लार्ज इंटेस्टाइन भी उसे हंड्रेड एचपी देती है और साथ ही लंग्स उसे टू हंड्रेड एचपी देते हैं। और अब सारे के सारे एचपी पॉइंट्स मिलाने के बाद उसके पास सिक्स हंड्रेड एचपी पॉइंट्स हो चुके थे। और साथ ही उसका सिस्टम उसे ये भी बताता है कि उसने कई ज्यादा एचपी पॉइंट्स को पोजेस कर लिया है, जिसकी वजह से वो अब दूसरे स्किल्स को अनलॉक कर सकता है। क्या वो अपने स्किल्स को अनलॉक करना चाहता है? ये देखकर राकेल काफी सरप्राइज होते हुए कहता है कि स्किल, ये स्किल्स बिल्कुल किसी गेम की तरह है, जैसे कि मैं सोर्ड्समैन या फिर किसी तरीके की सोर्ड ऑरा को इस्तेमाल कर सकूं, या फिर मैं फायरबॉल्स बनाकर उन्हें शूट कर सकता हूं, वो भी अपने स्टाफ के साथ, या फिर किसी तरीके की स्पेल को कास्ट कर सकता हूं। ये क्लासिक एबिलिटीज फैंटेसी वर्ल्ड के लिए काफी ज्यादा जरूरी होती हैं, तो बिल्कुल मुझे तो ये चाहिए। इसलिए राइक यस पर क्लिक करता है और उसे अपने स्किल की लिस्ट दिखना चालू हो जाती है। वो भी ये देखकर थोड़ा सरप्राइज था और उसके जो स्किल्स थे वो किसी डॉक्टर के थे। ये देखकर वो हंसते हुए कहता है कि वो सारे के सारे स्किल्स है जो कि मैं उस समय इस्तेमाल किया करता था जब मैं वर्क करता था। और उसे पता है कि अपने ट्रीटमेंट को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले उसे डायग्नोसिस की जरूरत पड़ेगी। और वो कहता है कि केवल डायग्नोसिस और उसका सही ट्रीटमेंट और साथ ही उसके प्रिस्क्रिप्शन वो ही एक डॉक्टर को डॉक्टर बनाती है।
इसलिए उसने number one pulse reading skill को अक्वायर कर लिया था, जिसके लिए उसके 500 एचपी लग गए थे। अब इस पल्स रीडिंग स्किल की मदद से वो किसी की पल्स को आसानी से चेक कर सकता था और वो किसी को भी डायग्नोज करने के लिए उसकी ओवरऑल बेसिक हेल्थ को चेक कर सकता था। इसलिए वो सबसे पहले अपनी ही पल्स को चेक करते हुए अपने आप को स्कैन करना चालू कर देता है, जिससे उसकी बॉडी का स्कैनिंग चालू हो जाती है और जैसे उसकी बॉडी की स्कैनिंग 100% कंप्लीट होती है तो उसके पास उसकी हेल्थ रिपोर्ट आ जाती है और सिस्टम उसे बताता है कि वो डबल एस रैंक ट्रैश है, यानी कचरा, और उसकी लाइफ एक्सपेंड होकर केवल 91 डेज की है। ये जानने के बाद राकिल काफी ज्यादा शॉक होते हुए कहता है कि ये बहुत ज्यादा बेकार है, मुझे ऐसा लगा था कि मैं इसे बढ़ा सकता हूँ, पर ऐसा लगता है कि इस बॉडी के साथ अब केवल मैं तीन महीने तक ही जी पाऊंगा। ये तो किसी मोबाइल के कॉन्ट्रैक्ट से भी काफी ज्यादा छोटा है। इसलिए वो कहता है अगर मैं सोचूं तो क्या मुझे इसी तरीके से मर जाना चाहिए। जिसके बाद वो फिर से अपने एक्यूपंचर टेक्निक्स के बारे में बताना चालू करता है और उसे परफॉर्म करने के बाद वो देखता है कि उसके पास एक पॉपअप आया था कि उसकी लाइफ एक्सपेंड हो गई है और उसे एक दिन से बढ़ा दिया गया है। ये देखने के बाद राकिल काफी ज्यादा शॉक होते हुए कहता है क्या मेरी लाइफ एक्सपेंशन बढ़ चुकी है, यानी ये सच में काम कर रहा है। इसलिए वो अपने दूसरे हाथ के ऊपर भी अपने एक्यूपंचर टेक्निक का इस्तेमाल करता है, पर इसे कुछ जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल करने की वजह से उसके मुंह से खून आने लगा था और उसे वार्न कर कर बताया जाता है कि उसकी बॉडी के लिए एक्सपीरियंस काफी ज्यादा स्ट्रेस वाला है, जिसकी वजह से उसकी बेसिक कंडीशन के अंदर उसे रिकमेंड करके बताया जाता है कि अगर वो एक्यूपंचर को परफॉर्म भी करना चाहता है तो उसे केवल तीन दिन में इसे एक बार करना चाहिए। राकिल भी कहता है कि हाँ, एक्यूपंचर सच में पूरी तरह से क्योर नहीं है। और गार्डन उसकी इस तरीके से हालत देखकर पूरी तरह से पागल हो चुका था और राकिल की कंडीशन देखकर गार्डन पूरी तरह से बेहोश होने वाला था। वो काफी ज्यादा परेशान होते हुए सोचता है कि आखिर उसे क्या करना चाहिए और वो कहता है कि ये पैथेटिक सी बॉडी, इसकी सिचुएशन मेडिसिन के बाद भी काफी ज्यादा बेकार है। अगर इस बॉडी को गेम के टर्म्स के अंदर देखा जाए तो इसके स्टेटस सुपर लो हेल्थ पर है। पर इस मैसेज से ये कंफर्म हो चुका है कि एक्यूपंचर काफी ज्यादा इफेक्टिव है, पर प्रॉब्लम ये है कि मेरी बॉडी काफी ज्यादा कमजोर है। अगर मैं तीन दिन में एक बार भी अपनी स्ट्रेंथ को रिकवर कर पाता हूँ एक्यूपंचर की मदद से, और अगर मैं एक्यूपंचर तीन दिन में एक बार परफॉर्म भी करता हूँ, पर इसके बाद भी अज्यूम करने वाली बात यह है कि मैं इसको कितना भी ज्यादा इंक्रीज करने की कोशिश कर लूँ, पर मेरे मरने से पहले मैं केवल अपनी लाइफ को केवल एक महीने ही एक्सपेंड कर पाऊंगा। इसलिए ये कुछ ज्यादा भी खास नहीं है, क्योंकि जल्दी ही मैं वैसे भी मरने वाला हूँ। मुझे इसे कुछ ज्यादा इफेक्टिव अप्रोच करना होगा, कुछ ऐसा जो कि इसे काफी ज्यादा फास्टेस्ट हो और उसका मेथड भी काफी ज्यादा आसान हो। इसलिए उसे कंज्यूमेबल्स की याद आती है, इसका मतलब उसे टॉनिक्स चाहिए थे। इसके बारे में सोचकर वो काफी ज्यादा मुस्कुराता है और गार्डन उससे कहता है कि टॉनिक्स योर हाइनेस क्या पूरी तरह से ठीक है। राकेल गार्डन से कहता है कि मैं आपसे एक फेवर चाहता हूँ। गार्डन उससे कहता है कि आप जो चाहे मैं आपका सर्वेंट हूँ।
इसलिए राकेल उसे कहता है, क्या यहाँ पर एक इंग्रेडिएंट स्टोर है? क्या उसके अंदर कुछ इंग्रेडिएंट्स हो सकते हैं जो कि काफी ज्यादा पोटेंट हो? ये सुनकर वो कंफ्यूज होते हुए कहता है कि मोर पोटेंट इंग्रेडिएंट्स। राकेल कहता है कि जो काफी ज्यादा पॉइजनस इंग्रेडिएंट्स होते हैं। गार्डन हिचकिचाते हुए कहता है कि वेल वो हमारे पास है, पर वो अपनी बात पूरी कर पाता तभी राकेल उसे टोकते हुए कहता है, इसका मतलब वो हमारे पास है, तो क्या हमारे पास बुल वेनी रूट भी हो सकती है? गार्डन उसे कहता है कि हाँ वो हमारे पास है, पर वो मेन हॉल के अंदर नहीं है, पर उसे क्राउन प्रिंस की रेजिडेंस के अंदर स्टॉक कर कर रखा जा सकता है। ये सुनकर राकेल उसे खुश होते हुए कहता है कि अच्छा ये काफी ज्यादा अच्छा है, तो उसे मेरे लिए लेकर आ जाओ। गार्डन उससे पूछता है, मुझे माफ करिएगा पर आखिर आपको वो क्यों चाहिए? तो राकेल मुस्कुराते हुए गार्डन को काफी ज्यादा डराते हुए कहता है, क्योंकि मैं उसे खाना चाहता हूँ। गार्डन ये सुनने के बाद हक्का बक्का हो गया था और उसका मुंह खुला का खुला रह जाता है। सच में वो बहुत ज्यादा डर गया था और राकेल सच में उसे ये सब कह कहकर काफी ज्यादा और डरा रहा था। और गार्डन जोर जोर से चिल्लाते हुए राकेल के पैरों में बैठ गया था और वो अपने हाथ जोड़कर रोते हुए कहता है कि प्लीज आखिर आपको इस तरीके से आपके साथ ऐसा करने की जरूरत नहीं है। आखिर आप मुझसे ऐसा कैसे कह सकते हैं कि मैं आपके लिए पॉइजन लेकर आऊं जिसे खाकर आप मर जाएं। राकेल उसे कहता है कि जैसा तुम सोच रहे हो ये वैसा नहीं है, असल में ये मेरे ट्रीटमेंट प्रोसेस का एक हिस्सा है। गार्डन उससे पूछता है पर योर हाइनेस, इसलिए राकेल उसे कहता है कि इस तरीके से नाटक करना बंद करो, तुम्हारे पास केवल पांच मिनट है, इसलिए उसे जल्दी से यहाँ पर लेकर आ जाओ। पर गार्डन था कि अपने बड़ी बड़ी आंखों के अंदर आंसू लेकर चुपचाप से वहीं पर बैठा हुआ था। ये देखकर राकेल उसे कहता है, देखो अगर तुम बाद में सबके बारे में पूछोगे तो मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। पर गार्डन की आंखों में बड़े बड़े मोटे मोटे आंसू देखकर राकेल एक लंबी से सांस लेते हुए कहता है, मुझे ऐसा नहीं लगता कि मैं इसे केवल फोर्स के साथ वो करवा सकता हूँ जो कि मैं चाहता हूँ। इसलिए वो गार्डन को इसके बारे में बताते हुए कहता है, क्या तुम्हें वुल्फ बेनी रूट के बारे में पता है कि वो काफी ज्यादा जहरीली होती है? गार्डन कहता है कि हाँ, इसी वजह से तो मैं कह रहा हूँ कि वो आपके लिए काफी ज्यादा जहरीली होगी। पर राकेल उसे बताता है कि वुल्फ बेनी रूट असल में दो तरीके की होती है, पर उनको खाने का केवल एक ही तरीका है। जो रूट काफी ज्यादा छोटी होती है उसे डॉटर रूट कहते हैं और उसे ही खाया जाता है जिसके अंदर सबसे ज्यादा जहर होता है, जिसे वुल्फबेरी के अंदर एक्नोटिस कहते हैं। तभी गार्डन कहता है, पर वो किसी के भी दिल को रोक सकता है। राकेल कहता है कि बिल्कुल तुमने बिल्कुल सही कहा, पर मेरे पास एक ऐसा तरीका है जिसकी मदद से मैं उसके पॉइजन को कंट्रोल कर कर उसको न्यूट्रलाइज कर सकता हूँ। अगर मैं एक दूसरी भाषा में कहूँ तो मैं जहरीले से प्लांट को एक हर्बल मेडिसिन में बदल सकता हूँ। ये जानने के बाद वो कंफ्यूज होते हुए कहता है, क्या एक जहरीले से पौधे को एक मेडिसिन के अंदर बदलना? राकेल कहता है कि हाँ, इसे दूसरी कंट्रीज के अंदर डिटॉक्सिफिकेशन कहा जाता है। डिटॉक्सिफाइड होने के बाद रूट डॉटर पूरी तरह से एक मेडिकल हर्ब के अंदर बदल जाएगी। और अब ये सब जानने के बाद क्या तुम पूरी तरह से कन्विंस हो गए? पर गार्डन उसे कहता है, अगर मैं सच बताऊं तो बिल्कुल भी नहीं। ये सुनकर राकेल की शक्ल देखने लायक होती है और वो अपने मन में कहता है, क्या सच में? गार्डन कहता है कि जिस तरीके से आप बात कर रहे हैं इस सब के बारे में मैंने आज से पहले कभी भी नहीं सुना।
और मुझे ये भी नहीं पता कि आखिर आपके पास ये इन्फॉर्मेशन कहाँ से आई है और क्या ये सच्ची भी है या फिर नहीं। और गार्डन आगे कहता है कि पर इस सब के बाद भी अगर ये आपकी हेल्थ को इम्प्रूव कर सकती है तो मैं बुल्स बेरिन रूट को लेकर आ जाता हूँ, जैसा कि आपने मुझे ऑर्डर दिया है। राकेल पूरी तरह सुन सन्नाट वहीं पर खड़ा रह जाता है और गार्डन वहाँ से जाते हुए अपने मन में कहता है कि राकेल की बॉडी की कंडीशन दिन ब दिन काफी ज्यादा खराब होती जा रही है और कोई भी मेडिसिन उनके ऊपर जरा से भी काम नहीं कर रही। डिटॉक्सिफिकेशन मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये काम करेगा, इसलिए इसे एक बार ट्राई कर कर जरूर देखना चाहिए। और बदले में जब ये डिटॉक्सिफिकेशन पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगी तो मैं उनके खाने से पहले इसे खुद एक बार टेस्ट कर कर देखूंगा कि आखिर ये किस तरीके की है।
अब राकिल उस मेडिसिन को बनाने लगता है। इसको देखकर गार्डन उसके अंदर से निकलने वाली स्मेल को सूंघते हुए कहता है कि ये काफी ज्यादा अजीब सी है। पर राकेल उससे कहता है कि अभी भी तुम इस चीज से कन्विंस नहीं हुए, ये काफी ज्यादा सेफ है। पर गार्डन उससे कहता है कि वेल ये सब इसी वजह से है क्योंकि ये एक काफी ज्यादा जहरीले इंग्रेडिएंट से बनी है। वो काफी ज्यादा घबराते हुए कहता है कि इसके अंदर पॉइजन हो सकता है। पर तभी गार्डन आंखों में आंसू लेकर गार्डन से फिर से कहता है कि एक बार और इसके बारे में सोच लीजिए प्लीज। और ये कहकर वो फूट फूट कर रोने लगता है, जो देखकर राकेल काफी ज्यादा शॉक होते हुए कहता है कि इसने मुझे फिर से डरा दिया। इसलिए उसके दिमाग में एक आइडिया आता है और वो कहता है कि क्यों ना इसे डराया जाए। वो गार्डन से कहता है अगर तुम इसके बारे में सच में इतने ज्यादा डरे हुए हो तो क्यों ना तुम इसे सबसे पहले ट्राई करो। ये सुनते ही गार्डन का दिल गार्डन गार्डन हो गया था और वो कहता है कि बिल्कुल मुझे ये काफी ज्यादा पसंद आएगा। ये देखकर राकेल काफी ज्यादा शॉक होता है और तभी उसे नोबल की वो बातें याद आती है कि नोबल के अंदर गार्डन काफी ज्यादा लॉयल और डिवोटेड हुआ करता था। गार्डन असल में इस फैमिली के लिए पहले डॉक्टर के लिए असाइन नहीं हुआ था। इसके बारे में कहा जाए तो वो केवल एक असिस्टेंट के तौर पर यहाँ पर आया था। शुरू में जितने भी डॉक्टर्स यहाँ पर आए हुए थे वो सच में काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट थे, पर धीरे धीरे करके सभी लोग एक एक कर कर यहाँ से गायब हो गए क्योंकि कोई भी राकेल को ठीक नहीं कर पा रहा था। पर केवल गार्डन ही था जो कि अकेला यहाँ पर खड़ा हुआ था और अल्टीमेटली गार्डन ही एक ऐसा लौता इंसान था जो कि हमेशा से ही राकेल के साइड में था और ये सच में काफी ज्यादा काइंड हार्टेड इंसान है। इसलिए राकेल आगे कहता है पर आखिर में गार्डन के ऊपर ये ब्लेम किया गया था कि उसने क्राउन प्रिंस को मार दिया, जिसकी वजह से आखिर में उसे फांसी देकर मार दिया गया था। और इस सब के बारे में याद करते हुए राकेल कहता है कि ये काफी ज्यादा अच्छा और जीनियस इंसान है और ये रॉयल फैमिली के लिए काफी ज्यादा लॉयल भी है। ये एक काफी ज्यादा अच्छी लाइफ डिजर्व करता है। पर इस सब के बाद भी मैं अपने गुड स्टफ को किसी और के साथ शेयर बिल्कुल भी नहीं करने वाला। और ये सोचकर वो सच में एक इविल सी स्माइल देता है। अब कुछ ही समय के बाद उसकी ये मेडिसिन पूरी तरह से बन चुकी थी, जिसको वो अच्छी तरीके से छान कर एक बाउल के अंदर निकाल लेता है। ये देखकर वो एक क्रीपी सी स्माइल हंसते हुए कहता है कि आखिरकार ये खत्म हुआ। गार्डन राकेल से कहता है क्या मैं इसे पी सकता हूँ? पर राकेल उसे रोकते हुए कहता है कि मैं आपकी इमरजेंसी समझ सकता हूँ, पर अभी तुम्हें थोड़ा सा वेट करने की जरूरत है क्योंकि इस दवाई को पीने से पहले इसको ठंडा करना जरूरी है। राकेल ये देखकर कंफ्यूज होते हुए कहता है क्या ठंडा कर कर पीना?
अगर मैं इसके बारे में सोचूं तो आपको काफी ज्यादा मेडिसिन के बारे में पता है, पर आखिर आप इसके बारे में कैसे जानते हैं? राकेल ये देखकर काफी ज्यादा कंफ्यूज होते हुए कहता है कि ऐसा लगता है कि मैं यहाँ पर फंसने वाला हूँ, क्योंकि गार्डन फैमिली के लिए काफी ज्यादा लॉयल है और यहाँ पे एक काफी ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी अगर इसे ये पता चल गया कि मैं राकेल नहीं हूँ। इसलिए वो वहाँ पे एक बैबलिंग करना चालू कर देता है और उसे एक लंबी चौड़ी कहानी सुनाने लगता है और वो उससे कहता है कि असल में एक मेज मेरे सपने में आया था और उसने मुझे इंग्रेडिएंट के बारे में बताया। ये देखकर गार्डन उससे कहता है कि सच में तुम उसे सच कह रहे हो? राकेल उससे कहता है कि हाँ। ये देखकर गार्डन अपने सिर को पकड़ते हुए कहता है कि मुझे लगा ही था कि ये दवाई सच में काफी ज्यादा सस्पिशियस है, पर अब ये मौका देखने के बाद राकेल जल्दी से उस दवाई के बाउल को उठाता है और गट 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 करते हुए जल्दी से उस पूरे बाउल को खाली कर देता है। ये देखने के बाद गार्डन की आंखें फटी की फटी रह जाती है और उसका मुंह खुला का खुला रह जाता है। वो काफी ज्यादा शॉक होते हुए कहता है कि ये क्या हुआ, और राकेल अपने मुंह को पोंछते हुए मुस्कुराकर कहता है कि मैंने ये सारा का सारा पी लिया। गार्डन बहुत ज्यादा हैरान हो गया था और वो घबराहट की वजह से कपकपा रहा था। तभी राकेल के सामने एक पॉपअप आता है और वो कहता है कि ऐसा लगता है कि जैसे कुछ बड़ा ही यहाँ पर निकल कर आने वाला है और उसे बताया जाता है कि जो एंटीडोट उसने पिया है इसकी वजह से उसका मेटाबॉलिज्म काफी ज्यादा बूस्ट हो चुका है और साथ ही द असरहन कोर एनर्जी अवेकन हो चुकी है। ये देखकर राकेल कहता है कि असरहन कोर एनर्जी, वो इसके बारे में बताते हुए कहता है कि एक ऐसी टेक्निक है जो कि लेजेंडरी ग्रैंड मास्टर ने बनाई थी, एक ऐसी टेक्निक जिसे लेजेंडरी ग्रैंड मास्टर नाइट ने बनाई थी जिसका नाम जारवित था और ये केवल लॉयल्स को ही सर्व की जाती है और ये एक ऐसी टेक्निक है जो कि केवल डायरेक्ट डिसेंडेंट को ही पास की जाती थी और इस टेक्निक के काफी ज्यादा पावरफुल होने की वजह से केवल इंपीरियल फैमिली ही इसको सिम्बलाइज करती है और इसके अलावा इस ओरिजिनल बॉडी का ओनर क्राउन प्रिंस था। तो मुझे ऐसा लगता है कि इसे ये अशराहन कोर एनर्जी अपने बचपन में ही सीख लेनी चाहिए थी।
और इस आसाहन कोर एनर्जी के अनब्लॉक होने की वजह से स्टेज सिंगल सर्कल उसके पास एक्टिवेट हो जाता है। अब वो माना को एब्जॉर्ब करने के साथ उसे प्रोसेस कर सकता था और अब उसका माना इंक्रीज होकर 120% हो गया था। साथ ही उसे लेवल अप करने के लिए 1000 एचपी की जरूरत थी। उसे अपने दिल के आसपास एक एनर्जी उसे अपने दिल के आसपास एक एनर्जी रोटेट होते हुए महसूस हो रही थी। वो अपने मन में कहता है वो कहता है कि मैं इसे महसूस कर पा रहा हूँ कि मेरे दिल के आसपास डोनट की तरह कोई जिस चीज का चक्कर लगा रहा है। मैं महसूस कर पा रहा हूँ कि मेरे सांस लेते हुए मेरे पूरे शरीर के अंदर विटिलिटी पूरे में फैली हुई है, यानी इसी को माना कहते हैं। राकेल इसे अपनी बॉडी के अंदर से निकलता हुआ महसूस कर पा रहा था। ये देखकर वो सच में एक ईविल जैसी स्माइल देते हुए कहता है कि सच में ये काफी ज्यादा कमाल का है। पर तभी अचानक उसके हाथ से वो बाउल गिर जाता है और उसके दिल में एक जोरदार दर्द उठ चुका था। वो अपने दिल को पकड़ते हुए कहता है, ऐसा लग रहा है कि जैसा मेरा दिल पूरी तरह से फटने वाला है। उसकी सांसें रुक चुकी थी और वो काफी ज्यादा गहरी गहरी सांसें लेने लगता है और साथ ही वो अपने दिल को काफी ज्यादा टाइटली पकड़े हुए था। तभी गार्डन उसकी चिंता करते हुए जल्दी से राकेल के पास आ जाता है और वो उसके लिए काफी ज्यादा चिंता करते हुए परेशान हो रहा था कि आखिर अब राकेल को क्या हो रहा है। राकेल कहता है कि आखिर ये किस तरीके का मैस है। उसे वार्न करते हुए बताया जाता है कि माना सर्कल का फैलना उसकी वजह से उसके दिल के ऊपर काफी ज्यादा प्रेशर पड़ रहा है।
उसका ग्रोथ बैलेंस जो कि माना सर्कल और उसके हार्ट के बीच में था, वो बंद हो चुका है, जिसकी वजह से उसका दिल रुकने की कगार पर आ चुका है। ये देखकर वो सरप्राइज होते हुए कहता है, क्या बैलेंस रुक चुका है? इसका क्या ये मतलब है कि जो हार्ट मेरे सर्कल के ऊपर बन रहा था वो उसके लायक नहीं है? और साथ ही वो राकेल के बारे में कहता है कि वो और साथ ही वो राकेल के बचपन के बारे में कहता है कि वो बचपन से ही काफी ज्यादा कमजोर और बीमार रहा करता था, जिसकी वजह से उसे कभी भी समय नहीं मिला कि वो माना सर्कल की ट्रेनिंग कर सके। इसलिए ये माना सर्कल मेरे दिल के ऊपर किसी रिंग की तरह है जो कि उसके ऊपर फिट नहीं हो रहा। इसकी वजह से ये मेरे दिल को चौक कर रहा है। अगर ऐसा है तो यहाँ पर केवल एक ही तरीका है जिससे मैं ऐसा निकल सकता हूँ, क्योंकि मैं अपने दिल के साइज को कम नहीं कर सकता, इसलिए मुझे इस माना सर्कल के साइज को बढ़ाना होगा। वो मेडिटेट करने के लिए बैठ जाता है और ध्यान लगाते हुए अपने दिल के करीब आ जाता है। उसकी कॉन्शियसनेस उसके दिल को देख रही थी, जहाँ पर माना सर्कल उसे काफी टाइटली चौक कर रहा था, इसलिए वो जल्दी से माना सर्कल को पकड़ते हुए कहता है कि मुझे इसकी घूमने की रफ्तार को बढ़ाना होगा, जिसकी वजह से इसका साइज तेजी से खिंच जाएगा। वो उसे खींचने की कोशिश कर रहा था और वो कहता है कि पागलों की तरह भाग रहा है। सच में मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं कहीं पर यहाँ पर बेहोश ना हो जाऊं, पर फिर भी ये दर्द उसके कंपैरिजन में कुछ भी नहीं है जब मैं कोरिया में पूरी तरह से फेल हो गया था। रूमर्स ये फैल रहे थे कि मेरे क्लिनिक के अंदर आने के बाद लोगों को कोरोना वायरस आ रहा है, जिसकी वजह से कोई भी अंदर ना आए। मैंने अपने सारे पेशेंट्स को खो दिया था और इसके अलावा मेरे सिर के बाल भी झड़ना चालू हो गए थे। और इस सबसे बड़ी बात तो ये है कि रेंट, लोन और इसके ऊपर बढ़ने वाला इंटरेस्ट तेजी से बढ़ता जा रहा था। और इसके लिए तो मैंने अपने घर को भी बेच दिया था जिससे मैं इस सारे के सारे कर्ज को चुका सकूं, पर फिर भी कुछ भी नहीं हो पाया। मैंने अपने खूबसूरत से घर को बेच दिया था। और वो इस सब के बारे में सोचते हुए अपनी पूरी ताकत लगा देता है और वो कहता है कि कभी भी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट बिजनेस ओनर जो कि कोरिया का है उसे कभी भी अंडर एस्टिमेट मत करना। और ये कहते हुए उसने जैसे तैसे करते हुए अपने माना सर्कल की लेंथ को बढ़ा दिया था, जिसकी वजह से उसका साइज उसके दिल के ऊपर काफी अच्छे तरीके से फिट हो गया था। वो इस सब के बाद काफी ज्यादा थक चुका था और वो जमीन पर बैठा हुआ हाफ रहा था। उसके पास नोटिफिकेशन आती है और अब उसे कॉन्ग्रेचुलेट करते हुए बताया जाता है कि king of internal organs heart अब अच्छी तरीके से अवेकन हो चुका है और साथ ही वो परफेक्टली काम कर रहा है। राकेल की इंटरनल बॉडी कहती है कि अब किंग अराइव हो रहा है और हमें कुछ लोगों को दिखाते हैं जिनके दिल के ऊपर हार्ट बीट बनी हुई है और वो कपकपाते हुए दिल को वहाँ पर लेकर आ गए थे, यानी एक आदमी को। वो वहाँ पर काफी ज्यादा स्टाइल के साथ आता है और वहाँ पर अच्छे अच्छे पोज देने लगता है। ये राकेल का दिल है। बाकी इंटरनल ऑर्गन्स भी उसको देखकर काफी ज्यादा खुश होते हैं और उसके लंग्स उसकी ये शेडी सी बॉडी देखकर काफी ज्यादा उसका मजाक उड़ाते हैं। और अपने इंटरनल ऑर्गन्स को इस तरीके से बात करता हुआ देखकर राकेल उनसे कहता है कि मुझे माफ करना मेरी इस तरीके की शेवी बॉडी के लिए। पर तभी उसका ध्यान एक और नोटिफिकेशन पर जाता है कि उसके हार्ट और माना सर्कल के बैलेंस के परफेक्टली अच्छे तरीके से होने की वजह से अब उसने एक माना सर्कल के स्लॉट को भी ऑब्टेन कर लिया है। उसके पास एक 10 लीटर का स्लॉट 1 आ गया था।
क्या एक स्लॉट ये बिल्कुल किसी गेम के आइटम स्लॉट की तरह है? मुझे लगता है कि शायद ये वैसा ही है। तभी गार्डन राकेल को आवाज़ देता है तो वो उठकर जल्दी से खड़ा हो जाता है। ये देखकर गार्डन काफ़ी ज़्यादा शौक हो गया था और राकेल काफ़ी ज़्यादा खुश होते हुए चमकते हुए चेहरे के साथ कहता है कि हाँ। ये देखकर गार्डन अपने मन में कहता है क्या आखिर अचानक से इसे क्या हो गया, ये इतना ज़्यादा एनर्जेटिक कैसा लग रहा है? इसलिए वो राकेल से कहता है, देखकर ऐसा लगता है कि थोड़ी देर पहले आप काफ़ी ज़्यादा दर्द में थे, क्या ये उस मेडिसिन का साइड इफ़ेक्ट है? पर राकेल मुस्कुराते हुए कहता है कि कुछ समय के लिए मेरा गला चौक हो गया था, बिल्कुल इस तरीके से, और वो अपने गले को दबाने लगा था। ये देखकर फिर से गार्डन बहुत ज़्यादा परेशान होते हुए कहता है कि प्लीज़ ऐसा कुछ भी मत करो, देखकर ऐसा लगता है कि जैसे कि आप एक काफी ज़्यादा बड़े खतरे में थे। मुझे पता था कि मुझे उसे सबसे पहले पीना चाहिए, पर आपने उसे पी लिया। राकेल उससे कहता है, अगर तुम सच में पॉइजन को इतने ज़्यादा बुरी तरीके से पीना चाहते हो तो अगली बार मैं तुम्हें ज़रूर इस चीज़ का मौका ज़रूर दूँगा। गार्डन बहुत ज़्यादा घबराते हुए कहता है कि मेरा ये मतलब भी नहीं था। राकेल वहाँ से जाते हुए कहता है कि अगर तुम्हें वो नहीं चाहिए तो इसको यहाँ साफ कर दो, मैं आराम करने के लिए जा रहा हूँ। और साथ ही वो गार्डन का शुक्रिया भी करता है। ये सुनने के बाद गार्डन काफी ज्यादा हैरान हो गया था और राकेल के वहाँ से जाते हुए वो हैरान होते हुए कहता है कि जरूर आपको पॉइजन का कोई असर हुआ है, आप पहले से और भी ज्यादा बीमार हो चुके हैं। राकेल वहाँ से जाते हुए कहता है कि इसे छोड़ो, पर जो मैंने सुना है मुझे ऐसा लगता है कि वो बिल्कुल सही है और अब मैंने एक काफी ज्यादा कमाल की चीज को एक्वायर कर लिया है। जिसके बाद राकेल अपने रूम के अंदर आने के बाद अपने माना स्लॉट के बारे में देखता है कि एक ऐसी टेक्निक है जो कि मटेरियल को माना के साथ मिक्स कर कर उसे स्टोर कर सकती है। मेरे पास एक स्लॉट है जो कि 10 लीटर की स्टोरेज रखती है। इसका मतलब मैं किसी भी चीज को कंज्यूम करने के बाद उसे स्टोर कर कर रख सकता हूँ, जिससे मैं उसे बाद में खा सकूँ या फिर पी सकूँ। यहाँ पर कोई भी चीज खाने के लिए नहीं है, इसलिए वो वहाँ पर रखे हुए जार के अंदर पानी को देखता है और वो कहता है कि पानी एक परफेक्ट एग्जाम्पल हो सकता है, इसलिए चलो इसको एक एक्सपेरिमेंट के तौर पर देखते हैं। ये जरूर 2 लीटर का होगा, तो क्या मैं इसे पी सकता हूँ? पर साथ ही वो मेरिडियन इन डोज के बारे में भी सोचता है कि ये एक ऐसी चीज है जो कि मेरे लिए काफी ज्यादा पॉइजनस भी हो सकती है, क्योंकि अगर मैं 50% से भी ज्यादा पानी पी लेता हूँ तो शायद ये मेरे लिए काफी ज्यादा हानिकारक हो सकता है, क्योंकि 60 किलो के स्टैंडर्ड वेट के अंदर केवल 5.4 लीटर ही पानी होता है और जो मेरा वेट है उसके हिसाब से 3.9 लीटर्स मुझे पी सकता हूँ। इसलिए जैसे ही वो जार को उठाता है तो वो कहता है कि सच में ये काफी ज्यादा भारी है, इसलिए वो अपनी कमजोर सी बॉडी को गाली देता है कि ये कितनी ज्यादा बेकार बॉडी है। पर फिर वो पानी को गट गट कर कर पीना चालू कर देता है और साथ ही वो इमेजिन करता है और साथ ही वो इस पानी को अपने अंदर स्टोर करना चालू कर देता है और धीरे धीरे कर कर स्लॉट के अंदर लीटर का परसेंटेज बढ़ना चालू हो जाता है। जैसे ही वो वन पर पहुंचता है, ये देखकर राकेल कहता है कि सच में ये काम कर रहा है और उस जार का सारा का सारा पानी पीने के बाद भी वो कहता है कि मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि जैसे मेरे पेट के अंदर कुछ भी गया हो, इसलिए वो कुछ और पानी के जार को खाली करने के बारे में सोचता है और देखते ही देखते वो चार पानी के ग्लासेस को और पी लेता है। वो कहता है कि मैंने दस लीटर से भी ज्यादा पानी पी लिया है पर मुझे कुछ भी महसूस नहीं हो रहा।
जिसके बाद वो 0.1 लीटर को डिस्चार्ज करता है तो उसे अपनी बॉडी के अंदर पानी महसूस होने लगता है। इसकी फीलिंग को देखकर वो सच में काफी ज्यादा खुश था। वो कहता है कि मैं एक ह्यूमन वर्जन के एक कैमल की तरह हूँ जो कि अपनी बॉडी के अंदर जितना भी चाहे उतने पानी को डिस्चार्ज कर सकता है, पर इसको इस्तेमाल करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। मुझे इसको इस्तेमाल करना सीखना होगा। इसे मैं उस टॉनिक सूप को पीने के लिए इस्तेमाल कर सकता हूँ, पर आखिर अब मैं उस पानी का क्या करूँ? अगर मैं उस 9.9 लीटर को अपनी बॉडी के अंदर डिस्चार्ज करता हूँ तो क्या होगा? आखिर मैं उसका क्या करूँ? इसकी वजह से मैं मर भी सकता हूँ। पर तभी थोड़ी देर सोचने के बाद उसके दिमाग में एक आइडिया आता है और वो कहता है कि हाँ, मैं इसे फिर से अपने जार के अंदर डाल सकता हूँ। द असराह कोर टेक्निक, मैं इसका इस्तेमाल करते हुए एब्जॉर्ब मैनिपुलेशन का इस्तेमाल करके इसको डिस्चार्ज कर सकता हूँ। माना का एम्पलीफिकेशन और बाद में उसे डिस्चार्ज करना। तो चलो इसको इस्तेमाल कर कर देखते हैं। इसकी मदद से मैं इस पानी को अपनी बॉडी के अंदर के बजाय बाहर डिस्चार्ज करूंगा। इसलिए वो माना एम्पलीफिकेशन का इस्तेमाल करके उसे डिस्चार्ज करने लगता है, जिसकी मदद से उसके हाथ के ऊपर पानी की एक फायर बॉल बनने लगी थी। वो कहता है कि काम कर रहा है, बस अब मुझे इसे इस बॉटल के अंदर डालना है। इसलिए वो धीरे धीरे कर कर उसे डालने की कोशिश करता है, पर तभी अचानक ही उसके हाथ से वो पानी की बनी हुई वाटर बॉल जाकर सीधे उस फ्लास्क से टकराती है और वो जार चकनाचूर हो जाता है। वहाँ पर एक काफी ज्यादा बड़ा धमाका हुआ था। ये देखकर राकेल काफी ज्यादा शौक होते हुए कहता है कि आखिर अभी अभी यहाँ पर क्या हुआ? मुझे ऐसा नहीं लगता कि ऐसा कुछ होना चाहिए था। मुझे ऐसा लगा था कि ये फ्लो काफी ज्यादा स्लो होगा, जैसे कि कोई टैप वाटर होता है, जैसे कि नल के पानी को निकाला जाता है, पर आखिर ये अचानक से एक वाटर कैनन कैसे बन गया? और ये धमाके की आवाज सुनने के बाद हमें काफी ज्यादा पैरों की आवाज आती है, जो कि शोर को सुनते हुए सीधे क्राउन प्रिंस के रूम की तरफ ही बढ़ रहे थे। और जल्दी ही वहाँ पर कई सारे गार्ड्स आ जाते हैं जो कि राकेल को देखने के लिए आए हुए थे। और गार्डन भी वहाँ पर आकर उससे पूछता है कि आप ठीक हैं? गार्ड वहाँ पर आते हुए कहता है कि ये कोई टेररिस्ट अटैक था, आखिर यहाँ पर अचानक से आपके ऊपर किसने अटैक कर दिया? राकेल उससे कहता है कि ये तो कुछ भी नहीं था। इसलिए वो अपने दिमाग में सोचता है कि आखिर मुझे यहाँ पर क्या स्टोरी बतानी चाहिए। इसलिए राकेल थोड़ी देर सोचने के बाद उसे कहता है कि असल में मैं थोड़ा सा गुस्सा हो गया था, जिसकी वजह से मैंने बॉटल को जमीन पर पटक दिया और इसी की वजह से इतना ज्यादा शोर हुआ था, मुझे माफ करना। ये सुनने के बाद वो सभी काफी ज्यादा कंफ्यूज होते हैं और राकेल अपने मन में कहता है मुझे ऐसा लग रहा है कि ये काम नहीं करेगा, क्या मैं यहाँ पर लोगों के सामने किसी बेवकूफ की तरह लग रहा हूँ? पर वो गार्ड इसके ऊपर भरोसा करते हुए कहते हैं कि ठीक है, क्या आपको कहीं पर चोट तो नहीं लगी? राकेल उससे कहता है कि नहीं, बस थोड़ा सा पैरों में निशान बन गए हैं। साथ ही वो सोचता है क्या इन लोगों को मेरे ऊपर भरोसा हो गया? गार्ड्स गार्डन से कहते हैं कि प्लीज योर हाइनेस को अपने दूसरे बेड के अंदर लेकर जाओ। गार्डन कहता है कि ठीक है, मैं उन्हें लेकर जाता हूँ और उनके घाव को ठीक कर देता हूँ। जिसके बाद वो उसे अपनी पीठ पर लेकर जाने लगता है, पर राकेल अपने मन में कहता है कि काफी ज्यादा सस्पिशियस था, मुझे ऐसा लगा नहीं था कि ये मेरे ऊपर भरोसा करेंगे, पर शायद ये सब इसी वजह से है क्योंकि मैं क्राउन प्रिंस हूँ और ये साइड पैलेस का मेरा सेकंड बेड है।
गार्डन उसे सुलाने के बाद उससे कहता है कि मुझे उम्मीद है कि आप काफी अच्छे तरीके से आराम करेंगे। और राकेल अपने मन में सोचता है कि रॉयल्टी के लिए ये सब करना जरूरी है, इसलिए वो गार्डन से कहता है कि अब तुम यहाँ से जा सकते हो, मुझे आराम करना है। साथ ही वो इस इंसिडेंट के बारे में ही सोच रहा था।
अब अकेला लेटा हुआ राकेल इसी के बारे में सोच रहा था कि जो इंसिडेंट अभी हाल ही में हुआ है, मेरा मैजिकल सर्कल जो कि मेरे हार्ट के ऊपर बना हुआ है, उसके अंदर का निकलने वाला माना काफी ज्यादा था। वो मेरे कंधे से निकलते हुए मेरे पाम के ऊपर आया, वो मैनिपुलेशन और आखिर में उसे डिस्चार्ज कर दिया। पर वो रिजल्ट सच में आउटबस्टेड था, उसके अंदर बहुत ज्यादा एनर्जी थी। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि और मुसीबत खड़ी करने से पहले मुझे सो जाना चाहिए और मुझे काफी ज्यादा सावधानी के साथ और भी कई सारे एक्सपेरिमेंट करने की जरूरत है। पर मुझे ऐसा नहीं लगता कि कोई भी इसके ऊपर ज्यादा ध्यान दे रहा होगा। पर दूसरी तरफ हमें महल के राजा के कमरे का सीन दिखाते हैं, जहाँ पर उसे ये पता चल गया था कि रेकिल काफी अजीब तरीके से व्यवहार कर रहा है। इसका नाम एस्ट्रोलॉन है और ये एम्परर है। गार्डन एम्परर के पास आकर उसे बताता है कि क्राउन प्रिंस अपने आप को नीडल से हर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और साथ ही जहरीली चीजें भी पी रहे हैं। ये सुनने के बाद एस्ट्रोलॉन काफी ज्यादा गुस्से के साथ कहता है कि आखिर वो छोटा सा कमीना आखिर करने की क्या कोशिश कर रहा है, और ये सब की वजह से वो सच में काफी ज्यादा गुस्से में आ गया था। जिसके बाद सीन अब कुछ दिनों के बाद का होता है, जहाँ पर राकेल ने अब 10 लीटर वो डायग्नोसिस के लिए दवाई बना ली थी। वो सारे के सारे एंटीडोट को देखकर जब वो पूरी तरह तैयार हो जाता है, खुश होते हुए कहता है कि मैंने इस एंटीडोट को 10 लीटर बना लिया है, आखिरकार ये पूरी तरह तैयार है। जिसके बाद वो गार्डन से कहता है क्या तुम एक मिनट के लिए इस रूम से बाहर जा सकते हो? पर गार्डन उससे पूछता है कि आखिर मैं ऐसा क्यों करूं? पर यह सुनकर राकेल अपने मन में कहता है क्योंकि अगर तुमने ये देख लिया कि मैं अकेला ये सब पूरा का पूरा गटकने वाला हूँ तो तुम शायद यहाँ पर पागल ना हो जाओ। इसलिए राकेल गार्डन से कहता है कि बस तुम्हें एक मिनट के लिए बाहर जाना है, कुछ ऐसा है जो कि मैं अकेले करना चाहता हूँ। गार्डन उसे तीखी निगाहों से देखते हुए कहता है कि तुम उसे फिर से पीने वाले हो, पर योर हाइनेस मुझे पता है कि पिछली बार इसको पीने की वजह से तुम्हारी जिंदगी काफी ज्यादा खतरे में आ गई थी, तो मुझे ऐसा लगता है कि इस बार ये चौक नहीं होगा, इसलिए मुझे यहीं पर रहने दो। और इसलिए मैं काफी ज्यादा चिंता में हूँ क्योंकि आपने इस बार इस मेडिसिन को काफी ज्यादा बनाया है। राकेल कहता है कि मैंने तुमसे कहा ना कि ये एक एक्सपेरिमेंट के लिए है, मैं केवल थोड़ा सा ही पीने वाला हूँ और मैं बस तुम्हारे इतना ज्यादा हार्ड वर्क करने की वजह से तुम्हें परेशान नहीं करना चाहता। ये सुनकर गार्डन कहता है अच्छा ऐसा है, और राकेल कहता है कि वैसे भी मैं ये सारा का सारा नहीं पीने वाला। गार्डन अपनी उंगली को अपने सिर के ऊपर घुमाते हुए कहता है कि ये बिल्कुल सच है, कोई पागल ही हो सकता है जो कि इस सबको पी ले। और ये बोलकर वो दोनों ही हंसने लगते हैं। पर यहाँ पर गार्डन ने राकेल की बेइज्जती करी थी, ये देखकर वो गुस्से में आ जाता है और उसको लात मारकर रूम से बाहर निकाल देता है और कहता है कि दफा हो जाओ। ये सुनने के बाद गार्डन काफी ज्यादा कंफ्यूज था, और तभी उसके चेहरे के ऊपर उस रूम के गेट को लगा दिया जाता है। राकिल काफी ज्यादा गुस्से के साथ आकर उस बर्तन के अंदर रखे हुए दस लीटर काढ़े को पीना चालू कर देता है, पर वो कहता है कि काफी ज्यादा भारी है, पर फिर भी उसे उठाकर वो मुंह से लगाकर धीरे धीरे करके गट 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 करते हुए पहले एक लीटर फिर दो लीटर और ऐसे ही करते हुए आखिर में उसने दस लीटर पूरा का पूरा उसे अपने फर्स्ट शॉट के अंदर पूरी तरह से कंज्यूम कर लिया था। वो सारे के सारे को पीने के बाद खुश होते हुए कहता है कि सच में ये काफी ज्यादा अच्छा था। जिसके बाद वो अपने रूम के अंदर जाने लगता है और कहता है कि ये काफी ज्यादा अच्छा है, बस अब मुझे इसको धीरे धीरे कर कर डिस्चार्ज करना होगा। फिर वो 0.1 लीटर को थोड़े थोड़े समय पर डिस्चार्ज करना चालू कर देता है और इसे वो हर काम करते हुए डिस्चार्ज करता है, जैसे कि फ्रेश होते हुए, सोते हुए, जागते हुए या फिर खाना खाते हुए। इस सब की वजह से उसकी बॉडी उसे काफी ज्यादा अच्छी तरीके से ट्रीट कर रही थी और साथ ही उसे कई सारे एचपी पॉइंट्स मिलना भी चालू हो गए थे। पर सभी एचपी पॉइंट्स मिलाने के बाद भी वो केवल 500 हुए थे। ये देखकर राकेल कहता है कि ये इतना ज्यादा अच्छा नहीं है, मुझे मेरे लाइफ एक्सपेंड को कैसे भी कर कर बढ़ाना होगा। इसलिए वो अपने काढ़े को इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा कर कर डिस्चार्ज करता रहता है, जिसके बाद हमें उसके पेट और दिल का सीन दिखाते हैं, जैसे कि वो दोनों बिल्कुल इंसान की तरह है। दिल उससे पूछता है कि आखिर आज के मेनू में क्या है, तो उसका इंटेस्टाइन उसे बताता है कि आज भी हमें काढ़ा पीना है। जिसके बाद वो कहता है कि और अब सुबह हमें क्या करना है, तो उसका पेट बताता है कि तब भी हमें काढ़ा ही पीना है। इसकी वजह से उसका दिल काफी ज्यादा परेशान हो गया था और उसका पेट उससे कहता है कि देखकर ऐसा लगता है कि कल भी हमें यही काढ़ा पीना होगा। इस सब की वजह से उसके इंटरनल ऑर्गन्स काफी ज्यादा गुस्सा हो गए थे और वो कहते कि इसके अलावा भी हमें कुछ और दो। पर राकेल अपने मन में कहता है कि जो मैं तुम्हें दे रहा हूँ बस उसी को पीते रहो। और ये कहकर वो फिर से अपने काढ़े को 0.1 लीटर से डिस्चार्ज कर देता है। जिसके बाद सीन उसके खाना खाने का होता है, पर तभी खाना खाते हुए उसके सामने एक पॉपअप आता है और इस काढ़े को रेगुलर पीने की वजह से उसका लाइफ एक्सपेंशन 50 दिन से बढ़ गया था, जिसकी वजह से अब उसके पास 133 दिन हो गए थे। ये देखकर राकेल खुश होते हुए जल्दी से खड़ा हो गया था और वो कहता है कि ये काम करता है। पर वहीं साइड में खड़ी हुई सर्वेंट इस सब की वजह से डर जाती है और गलती से उसके हाथ से चाय का कप जमीन पर गिर जाता है। राकेल उससे कहता है कि मैंने तुम्हें सरप्राइज कर दिया, मुझे माफ कर दो। पर वो सर्वेंट उसे इतनी ज्यादा घबराई हुई थी कि वो उससे माफी मांगने लगती है और सच में काफी ज्यादा डर जाती है। वो डर की वजह से कपकपा रही थी और उसको देखकर राकेल अपने मन में सोचता है क्या ये मुझसे माफी क्यों मांग रही है, वो भी इस कप के केवल टूट जाने की वजह से। इसलिए वो उस सर्वेंट से कहता है कि कोई बात नहीं, पर क्या तुम्हें कोई चोट तो नहीं लगी। पर राकेल को अपनी तरफ बढ़ता हुआ देखकर वो सर्वेंट काफी ज्यादा घबराते हुए जल्दी से पीछे की तरफ हट जाती है और काफी ज्यादा घबराते हुए कपकपाते हुए कहती कि मुझे माफ कर दीजिए, अगली बार कभी भी ऐसा नहीं होगा, इसलिए प्लीज मुझे विप से मत मारिएगा, मैं आपसे विनती करती हूँ, ये मेरी आखिरी गलती थी। राकेल अपने मन में कहता है क्या विप, क्या मैंने तुम्हें इससे पहले कभी विप से मारा है? साथ ही वो अपने मन में कहता है कि नहीं, आखिर मैंने ऐसा क्या किया है। इसलिए वो लड़की उसे बताती है कि सच में यंग मास्टर आप ऐसा नहीं करेंगे।
ये सुनकर वो खुश था, पर तभी वो कहती है, क्या इसका मतलब आप अब मुझे अकेले में कभी भी विप नहीं मारेंगे? राकेल कहता है कि मैंने इसके अलावा कुछ और ऑर्डर दिया होगा जिसकी वजह से जो तुमने गलत कर दिया हो। पर वो लड़की कहती है कि मैंने गलती से एक बूंद पानी की आपके कपड़ों के ऊपर गिरा दी थी, जिसकी वजह से आपने मुझे विप से मारा था। ये सुनकर राकेल अपने मन में कहता है कि आखिर क्राउन प्रिंस आखिर किस तरीके का मॉन्स्टर था। इस सब की वजह से वो काफी डिप्रेस हो गया था और वो अपने सर्वेंट से कहता है कि इसे साफ कर दो और फिर तुम यहाँ से जा सकती हो। ये सुनने के बाद वो रोती हुई सर्वेंट काफी ज्यादा खुश हो जाती है और मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ उससे कहती है कि सच में योर हाइनेस आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जिसके बाद वो जल्दी से उसे साफ कर कर वहां से भाग जाती है। ये देखकर राकेल अपने मन में कहता है कि ये तो इतनी ज्यादा खुश हो रही है जैसे कि ये यहाँ से जेल से निकलकर भागी हो। जिसके बाद वो गार्डन को आवाज देता है और अचानक ही गार्डन उसके सामने प्रकट हो जाता है। वो उसे कहता है कि मेरे मेमोरीज काफी ज्यादा बेकार हो गई है, इसलिए क्या तुम मुझे बता सकते हो कि आखिर मैं अपने सर्वेंट्स के लिए किस तरीके का इंसान था। गार्डन उसे उसके बारे में बताना चालू करता है, पर तभी राकेल उसे कहता है अगर तुमने मेरे सामने मेरी झूठी तारीफ करने की कोशिश करी तो मैं वो जहर तुम्हारे सामने अपने आप को पिला दूंगा, यानी मैं खुद उसे पी लूंगा। ये सुनने के बाद गार्डन का मुंह खुला का खुला रह जाता है और अब उसके सामने दुविधा आ गई थी कि अगर अब वो यहाँ पर क्या करे। इसलिए वो उससे कहता है कि मुझे ऐसा लगता है कि शायद आप इसे हैंडल नहीं कर पाएंगे। पर फिर वो राकेल को उसके बारे में बताना चालू करता है कि आखिर वो पहले किस तरीके का था। वो अपने सभी सर्वेंट्स को काफी बुरी तरीके से टॉर्चर करता था और सभी को बिल्कुल स्लेव्स की तरह रखता था, जैसे कि वो उसके सर्वेंट्स नहीं बिल्कुल स्लेव्स हैं। और अपने पास्ट के बारे में जानने के बाद राकेल काफी सरप्राइज होते हुए कहता है कि अरे भगवान, आखिर मैंने ये सब क्या करके रखा हुआ है। इसलिए वो कहता है क्या मैं समझ गया कि आखिर उन लोगों को तब मेरी इस बकवासी स्टोरी के ऊपर भरोसा क्यों हो गया था। जिसके बाद राकेल गार्डन से कहता है कि आपको मुझसे ज्यादा डर नहीं लगता, क्योंकि आप मेरे सबसे ज्यादा करीब हैं, तो जरूर आपको सबसे ज्यादा सफर करना पड़ता होगा। गार्डन उसे कहता है पर मुझे आपके ऊपर भरोसा था। राकेल उसे कहता है क्या भरोसा? गार्डन कहता है कि हाँ, मुझे पता है कि आप अंदर से काफी ज्यादा अच्छे इंसान हैं। जिसके बाद वो उसके पास्ट के बारे में बताता है कि एक दिन गार्डन बारिश में उधर भाग रहा था, पर तभी उसका ध्यान राकेल के ऊपर जाता है, जो कि एक छोटे से चिड़िया के बच्चे को लेकर एक पेड़ के नीचे उसे बचाने की कोशिश कर रहा था। वो पूरी तरह से गीला हो गया था, पर वो उस पक्षी को बचाने की कोशिश कर रहा था। ये देखकर गार्डन मुस्कुराने लगता है और वो अपने मन में कहता है मुझे यकीन था कि जब आप आपकी इलनेस से पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे तो आप पहले की तरह काफी ज्यादा अच्छे हो जाएंगे। और ऐसा लगता है कि वो मेरा यकीन अब पूरी तरह से पे ऑफ हो गया है। इसलिए राकिल उससे पूछता है क्या तुम्हें वो बदलाव मेरे अंदर अच्छा लगता है जो कि मैं अभी हो चुका हूँ? गार्डन उससे कहता है कि बिल्कुल। इसलिए वो गार्डन से कहता है कि मैं तुम्हें एक रिवॉर्ड देता हूँ और तुम इन पेस्ट्री में से एक खा सकते हो। पर तभी गार्डन खसखसाते हुए कहता है कि मैं पहले ही खा चुका हूँ। अब राकिल अपने मन में कहता है कि मैं अपनी कसम खाकर कहता हूँ कि मैं अपनी किस्मत को इस तरीके से दोष नहीं दूंगा और ना ही मैं मरने वाला हूँ। मैं अपने आप को सर्वाइव कर कर रखूंगा।
जिसके बाद अचानक ही वहाँ पर कोई भागते हुए आता है और एक सर्वेंट अचानक से गेट खोलते हुए राखिल को आवाज देता है और उसे बताता है कि एम्परर ने आपको इनवाइट किया है, आपको वहाँ पर जाना होगा। ये सुनने के बाद राखिल काफी ज्यादा सरप्राइज हो गया था, जो कि गार्डन को अपनी पेस्ट्रीज खिला रहा था। वो अपने मन में कहता है कि आखिर उनने मुझे क्यों बुलाया होगा। अगले सीन में हमें रॉयल एम्पायर दिखाया जाता है। राकिल काफी अच्छे तरीके से तैयार होकर एम्परर से मिलने के लिए मेन हॉल में आ गया था और वो जैसे ही एम्परर के सामने आकर उसके सामने झुकते हुए कहता है कि मैं क्राउन प्रिंस राखिल यहाँ पर आ चुका हूँ और मैं योर हाइनेस जो कि इस लैंड के ऊपर रूल करते हैं उन्हें अपनी रिस्पेक्ट देता हूँ। एम्परर चुपचाप से राखिल को देख रहे थे, पर तभी वो एक चीज को नोटिस करते हैं कि राखिल के अंदर से माना फ्लो हो रहा है और वो समझ जाते हैं कि शायद ये अशराह को टेक्निक है, पर क्या सच में राखिल के पास ये हो सकती है? और उसके पैर कपकपाता हुआ देखकर उन्हें ऐसा लगता है कि शायद वो उनके सामने इस तरीके से आने की वजह से काफी ज्यादा नर्वस है, इसलिए उन्हें ऐसा लगता है कि शायद उनसे कोई गलती हो रही है, क्योंकि राखिल के पास ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता क्योंकि वो इतना ज्यादा नर्वस है। पर बेचारे राखिल की कुछ अलग ही कंडीशन थी। वो अपने मन में कहता है कि मेरे पैर सच में काफी ज्यादा नम हो रहे हैं, जल्दी से मुझसे कुछ तो बोलो जिससे मैं यहाँ पर खड़ा हो सकूं। उसके पैर इस तरीके से बैठे बैठे की वजह से काफी ज्यादा दर्द करने लगे थे। योर हाइनेस राखिल से बोलते हैं, साइड पैलेस की जिंदगी सच में काफी ज्यादा आरामदायक है। राखिल उनसे कहता है कि हाँ, यस योर मैजेस्टी। साथ ही वो अपने मन में कहता है कि तुम सच में इस चीज के लिए सीरियस हो, क्या हम लोग अपनी बात इसी तरीके से करेंगे कि मैं अपने घुटने पर बैठा रहूं? एम्परर कहता है कि मैंने सुना है कि कुछ दिनों से तुम अपने आप को नीडल से हर्ट करने की कोशिश कर रहे हो और साथ ही जहर पी रहे हो, क्या ये सब सच है? पर ये सब सुनकर राखिल हैरान होते हुए कहता है कि नहीं, ये बिल्कुल ही गलत है। पर एम्परर उसके ऊपर गुस्सा करते हुए कहते हैं कि बेवकूफ, कि आखिर तुम अपने आप को एक रॉयल फैमिली के डिसेंडेंट के तौर पर कंसिडर कैसे कर सकते हो? तुम एक ऐसी फैमिली के ब्लड लाइन से हो जिसे अपने मेंबर्स के ऊपर गर्व होना चाहिए, पर ऐसा लगता है कि तुम अपनी डिग्निटी पूरी तरह से खो चुके हो। सभी को ऐसा लग रहा है कि जैसे राखिल पूरी तरह से डिप्रेस्ड होकर अब अपने आप को मारने की या सुसाइड करने की कोशिश कर रहा है। जिसके बाद एम्परर राखिल से आगे कहते हैं, अगर तुमसे इस क्राउन का वेट नहीं उठ पा रहा अपनी हेल्थ की वजह से, तो क्यों ना तुम्हें अपना विश डिसीजन ले लेना चाहिए जिससे तुम सेकंड प्रिंस को अपना क्राउन दे सको। ये सुनने के बाद राखिल काफी ज्यादा शौक उसी की तरफ देख रहा था और वो अपने मन में कहता है कि एक विश डिसीजन, क्या इसी वजह से इसने यहाँ पर मुझसे बात करने के लिए बुलाया था? जिसके बाद वो आगे कहता है कि मैं यहाँ पर किसी भी तरीके से भूसे में पैर नहीं मार रहा, मैं चाहता हूँ कि तुम अपनी क्राउन प्रिंस की पोजीशन अपने छोटे भाई यानी सेकंड प्रिंस को दे दो। राखिल काफी ज्यादा शौक अपने मन में सोचता है कि मैंने सोचा था कि शायद ये किसके अलावा किसी और के बारे में बात करेगा, पर ऐसा लगता है कि यहाँ पर एम्परर इसके अलावा किसी और बारे में बात नहीं करने वाले। पर राखिल उसे मना करते हुए कहता है कि मुझे माफ करना, पर मैं आपके इस ऑर्डर को रिफ्यूज करता हूँ। ये कहकर वो मुस्कुराने लगता है। पर एम्परर ये सुनने के बाद काफी ज्यादा गुस्से में आ गया था और वो उसे कहता है, क्या रिफ्यूज, आखिर तुम्हारी मुझे इस तरीके से रिफ्यूज करने की हिम्मत भी कैसे हुई? ये कहते हुए एम्परर गुस्से में आ गया था और वो जल्दी से खड़ा हो जाता है और राकेल उससे कहता है कि हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। साथ ही वो अपने मन में कहता है कि ये प्रेशर सच में काफी ज्यादा है, पर मुझे यहाँ पर किसी भी तरीके से डरने की जरूरत नहीं है। और ये एक ऑब्वियस सी बात है कि आखिर एम्परर इस तरीके से एक्टिंग क्यों कर रहे हैं, पर इन्हें मेरे क्राउन प्रिंस के टाइटल से मुझे हटाने के लिए मेरे कंसर्न की जरूरत नहीं है। पर फिर भी यहाँ पर एक ही रीजन है जिसकी वजह से ये मुझसे इसके बारे में पूछ रहे हैं, क्योंकि ये ये चाहते हैं कि इनका एल्डेस्ट सन जो कि एक क्राउन प्रिंस है वो अपने टाइटल को खुशी-खुशी और ये जानते हुए दे कि उसका भाई इस चीज को संभाल सकता है। और इसके बाद जैसे ही सभी लोगों को ये पता चलेगा कि उनका लड़का जिसने अपने क्राउन प्रिंस का टाइटल अपने छोटे भाई को दिया है वो एक काफी ज्यादा अच्छा और एक एल्डेस्ट ब्रदर है, वो अपने छोटे भाई की काफी ज्यादा अच्छी केयर करता है। पर इस सब की वजह से मैं बीच में फंस जाऊंगा और सच में ये काफी ज्यादा कमाल का पॉलिटिकल मूव होगा जिससे मुझे इनके रास्ते से हटा दिया जाए। पर अभी भी मेरे पास काफी ज्यादा फेथ और मुझे मेरे ऊपर काफी ज्यादा यकीन है, इसलिए मैं बिना किसी लड़ाई के तो इतने ज्यादा आसानी से ये सब नहीं देने वाला, भले ही ये सच में मेरे ऊपर कितना ही गुस्सा क्यों ना हो जाए। और सच में एम्परर को राकेल के ऊपर काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा था। एम्परर राकेल के ऊपर गुस्सा करते हुए कहते हैं, क्या तुम्हें इस चीज का जरा सा भी अप्रिसिएशन नहीं है कि आखिर मैं तुम्हारी कितनी ज्यादा चिंता करता हूँ? क्या ये क्राउन प्रिंस का टाइटल तुम्हारे लिए क्या सच में इतना ज्यादा जरूरी है? क्या तुम तब सेटिस्फाइड हो जाओगे जब तुम मेरी पूरी की पूरी इंपीरियल फैमिली और मुझे पूरे तरह शर्मसार कर दोगे? ये सुनने के बाद राकेल अपने मन में सोचता है, अगर मैं सच कहूँ तो मुझे टाइटल से ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं इस चीज से काफी ज्यादा खुश रहूंगा कि अगर मैं सेकंड प्रिंस को वो टाइटल दे दूं या फिर कुछ ऐसा ही, जिसके बाद मैं अपनी सारी की सारी जिंदगी अच्छी तरीके से और एंजॉय करते हुए बता सकता हूँ। पर अगर मैंने इनके इस प्रपोजल को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लिया तो सेकंड प्रिंस की वजह से ये सारी की सारी कंट्री पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगी। उस नोवेल के अंदर मैंने देखा था कि सेकंड प्रिंस देखने में काफी ज्यादा डिलाइट और केपेबल लगता है, पर जैसे ही एज ऑफ क्योस आता है सब कुछ बर्बाद होना चालू हो जाता है, क्योंकि सेकंड प्रिंस असल में एक काफी ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड रूलर है जो कि सभी को इक्वली ट्रीट करने के चक्कर में सब कुछ पूरी तरह से बर्बाद कर देता है। और उसी की वजह से ये पूरी की पूरी कंट्री और ये इंपीरियल फैमिली धीरे धीरे कर कर डाउनफॉल पर आना चालू हो जाती है। इसलिए मुझे ही जो चाहे वो करना होगा जिससे ऐसा कुछ भी यहाँ पर ना हो पाए। इसलिए राकेल खड़ा होते हुए एम्परर से कहता है, जैसा आपने कहा कि मैं काफी ज्यादा बीमार और लाचार हूँ, पर इस सब का ये मतलब नहीं है कि मैंने अपने विजडम और इंटेंशंस को खो दिया है। ये टाइटल जो क्राउन प्रिंस का है वो मेरे लिए जरा सा भी जरूरी नहीं है, पर चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए, मैं इस जगह के लिए और इंपीरियल फैमिली के लिए केवल प्रॉस्पेरिटी चाहता हूँ। एम्परर कहता है कि तुम काफी कुछ अच्छे शब्द जानते हो, पर राकेल कहता है कि ये केवल कुछ अच्छे शब्द नहीं है, इसलिए मेरे पास भी आपके लिए एक प्रपोजल है, तो क्या ख्याल है? एम्परर कहता है, क्या एक प्रपोजल? राकेल बोलता है कि ये साबित करने के लिए कि कौन क्राउन के इस बर्डन को काफी अच्छे तरीके से कैरी कर सकता है, मैं या सेकंड प्रिंस, इसके लिए एक मौका चाहता हूँ।
जिसके बाद सीन शिफ्ट होकर पैलेस के दूसरी तरफ का सीन होता है, जहाँ पर राखिल एम्परर से अपनी मीटिंग को खत्म कर कर वापस आ चुका था। गार्डन राखिल से पूछता है कि आखिर आपको एम्परर ने क्यों बुलाया था। राखिल बड़े ही चिल्ड मूड में उससे कहता है कि ज्यादा कुछ नहीं, बस वो ये चाहते थे कि मैं क्राउन प्रिंस का टाइटल सेकंड प्रिंस को दे दूं। ये सुनने के बाद गार्डन की आंखें और मुंह खुली की खुली रह जाती है और उसके पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाती है। पर राखिल उससे कहता है कि तुम मेरी ज्यादा चिंता मत करो, क्योंकि मैंने उनके इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया। ये सुनने के बाद गार्डन बहुत ज्यादा हैरान हो गया था, जिसके बाद राखिल उससे आगे कहता है, इसके अलावा मैंने उन्हें ये सजेस्ट भी किया है कि मेरे और सेकंड प्रिंस के बीच में एक स्वॉर्ड डुअल हो जाए। ये कहते हुए राखिल तो काफी ज्यादा खुश था, पर तभी अचानक ही गार्डन जैसी हरकत करने लगता है। ये देखकर राखिल काफी ज्यादा गुस्से के साथ उससे कहता है कि आखिर तुम ये क्या कर रहे हो। वो काफी ज्यादा डिप्रेस्ड जमीन पर बैठा हुआ अपने कपड़ों को पैक करते हुए कहता है कि मैं यहाँ से जाने के लिए अपना बैग पैक कर रहा हूँ। ये सुनकर राखिल उससे कहता है कि आखिर अभी तुमने ये क्या कहा। जिसके बाद सीन शिफ्ट होकर हमें एम्परर का सीन दिखाते हैं, जो कि खिड़की पर बैठकर साइड के पैलेस को ही देख रहे थे। साथ ही वो राखिल के बारे में सोचते हुए कहते हैं, वो सच में ये चांस चाहता है जिससे ये साबित हो सके कि आखिर कौन ज्यादा डिजर्विंग है उसके और सेकंड प्रिंस के बीच में। क्या उसकी कोई इस तरीके की साइड पहले भी कभी थी? मैंने इसे कभी भी नहीं देखा था। श्योर इसी वजह से मैंने उसके इस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया। और साथ ही उन्हें राखिल के ऊपर थोड़ा बहुत तो भरोसा था, पर दूसरी तरफ हमें राखिल और गार्डन को बैग के ऊपर लड़ता हुआ देखते हैं, जहाँ पर गार्डन उसे कहता है पर आखिर आप कैसे जीतेंगे। राखिल गुस्से में कहता है कि मैंने तुमसे कहा ना कि मैं जरूर जीत जाऊंगा। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें सीधे उस दिन के ऊपर लेकर आ जाते हैं जहाँ पर क्राउन प्रिंस और सेकंड प्रिंस के बीच में डुअल होने वाला था। वहाँ पर कई सारे लोग आए हुए थे और साथ ही एक ब्रिज के ऊपर पूरी तरह से तैयारी कर कर रखी गई थी। वहाँ पर पूरे में सजावट हो गई थी और कई सारे लोग यहाँ पर इस डुअल को देखने के लिए आए हुए थे और एम्परर भी सभी के साथ यहाँ पर बैठकर इस डुअल को देख रहे थे। वहाँ पर सभी में भीड़ लगी हुई थी और उन सब के बीच में खड़े हुए तीन लोग, सेकंड प्रिंस, क्राउन प्रिंस और उसके साइड में खड़ा हुआ गार्डन। क्राउन प्रिंस इस डुअल के शुरू होने से पहले स्ट्रेचिंग कर रहा था, पर ज्यादातर लड़कियां सेकंड प्रिंस प्रिंस थियोडोर को देखकर काफी ज्यादा इम्प्रेस्ड थी और उसे काफी ज्यादा अट्रैक्ट भी, क्योंकि वो देखने में काफी ज्यादा अमेजिंग है और साथ ही हैंडसम। वो उसके बारे में बातें करती है और कहती है कि हम चाहते हैं कि काश वो यहाँ पर जीत जाए, पर क्राउन प्रिंस इस सब के बारे में ज्यादा ध्यान न देते हुए वो अपने स्ट्रेचिंग के ऊपर ध्यान देता है। थियो वहाँ पर आते हुए उससे कहता है कि मेरे भाई, मेरा मतलब क्राउन प्रिंस, तुम्हें ये सब करने की जरूरत नहीं है। इसका नाम थियोडोर है, पर मैं इसे केवल थियो ही बोलूंगा। थियो राखिल से कहता है कि मुझे ये कहते हुए सच में बुरा लग रहा है, पर तुम भी ये जानते हो कि आखिर आखिर में यहाँ पर क्या होने वाला है। वो सच में यहाँ पर राखिल को बुरा फील करा रहा है, या फिर कि कह लो कि वो उसकी बेइज्जती कर रहा है। राखिल जमीन से खड़ा होते हुए उससे कहता है, क्या चीजें कैसे खत्म होने वाली है? यानी तुम ये कहना चाहते हो कि तुम डेफिनेटली यहाँ पर जीत जाओगे?
थियो उससे आगे कहता है कि मैजेस्टी ने कहा था कि ये डुअल तुमने प्रपोज किया है, जिससे तुम मुझे ये थ्रोन दे सको। पर राखिल अपने मन में कहता है कि आखिर ये किस तरीके की बकवास है। थियो काफी ज्यादा परेशान होते हुए बड़बड़ाते हुए कहता है कि तुम भी ये जानते हो कि आखिर रिजल्ट हमेशा सेम रहने वाला है, पर मैं ऐसा नहीं चाहता कि तुम्हारी तबीयत खराब होने की वजह से मैं तुम्हें इस तरीके से हरा दूं। मैं इस सब के लिए जरा सा भी एग्री नहीं करता, तुम्हें मेरे लिए अपने आप को इस तरीके से सेक्रीफाइस करने की जरूरत नहीं है। पर राखिल ये सुनकर अपने मन में मुस्कुराते हुए कहता है, मुझे लगता है कि तुम दोनों ही इस सब के लिए काफी ज्यादा बड़ी गलती कर रहे हो, पर मुझे माफ करना। ये कहते हुए वो गार्डन से एक काफी ज्यादा बड़ी शील्ड बुलवा लेता है और उसे अपने पास रखकर उसे जमीन पर पटकते हुए कहता है कि मेरा यहाँ पर हारने का जरा सा भी मूड नहीं है। और उसकी इस बड़ी सी शील्ड को देखकर सभी लोग काफी ज्यादा शौक हो जाते हैं, क्योंकि सच में ये साइज में काफी ज्यादा बड़ी है, उसकी पूरी पूरी साइज की जितनी। और थियो भी ये देखकर काफी ज्यादा शौक हो गया था कि आखिर ये किस तरीके का हथियार है। पर राखिल अपने लिए पूरी तरह से कॉन्फिडेंट था और वो कहता है कि तुम टेंशन मत लो, मैं यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं आने वाला।